और मंगलवार ना आता हो तो प्रभु कृपा से आज भट्टी पूजन होता है और लोग जन्माष्टमी की सामग्री का प्रारंभ भी आज से लोग करते हैं। बहुत से घरों में जहाँ नेक बहुत होता है, विशिष्ट क्रम और बड़ा, बड़े रूप में महाभोग का और जन्माष्टमी के भोग क्रम का मंडान किया जाता है, वहाँ बहुत लोग पवित्रा एकादशी से भर भी भट्टी पूजन करते हैं। भट्टी पूजन नेगानुपाती है, आपके घर का नेक जितना हो, आप वो अच्छा समय देख के, अच्छा दिन देख के, भद्रा टाल के, भद्रा टालना मतलब उस दिन पंचांग में विष्टिकरण नहीं होना चाहिए। लोगों को मैं खास यहाँ कहना चाहूँगा कि लोग ये सब चीजें सुनते हैं और विचार करते हैं इसका हमारे से क्या संबंध, हमारे तो रोज की रसोई में वही सामग्री हो जाती है। मैं आपको खास कहना चाहूंगा, अग्नि का पूजन करना ये सनातन धर्म में एक प्राचीन संस्कृति है। हम सब जो गोस्वामी बालक रहे, हम साग्निचित्त सोमयाजी आहिताग्नि अग्निहोत्री ब्राह्मणों का वंश रहा और आचार्य चरण के हम पूर्वजों को भी देख सकते हैं कि यज्ञ नारायण भट्ट के समय से सोम याग की परंपरा हमारे यहाँ जाजल्यमान रही। आचार्य चरण ने भी सोम याग किए, गोपीनाथ जी ने, श्री गुसाई जी ने, आपने भी सोम याग किए। बाद में श्री गिरधर जी की आज्ञा लेकर और श्री यदुनाथ जी ने भी सोम याग किए। वो हमको यदुनाथ जी की बधाई में कीर्तनों से स्पष्ट हो जाता है। और इसके अलावा सोम याग की परंपरा को पुनर्जीवित श्री गिरधर जी ने अपने तृतीय पुत्र गोपीनाथ दीक्षित जी के द्वारा भी शुरू की। इसीलिए हमारे यहाँ गोपीनाथ दीक्षित जी के पीछे दीक्षित लगता है, क्योंकि यज्ञ की दीक्षा गिरधर जी ने कभी सोम याग नहीं किए। वो और वो श्री गोकुलनाथ जी भी जब जब आज्ञा मांगते कि हम सोम याग करें, तो गोकुलनाथ जी कहते कि सेवा करो ना भाई, सेवा क्रम कम है क्या। तो इस प्रकार से सेवा की ही प्रधानता और मुख्यता श्री गिरधर जी ने अपने घर में रखी। लेकिन फिर भी आचार्य चरण के समय की जो परंपरा श्री गुसाई जी की और गोपीनाथ प्रभु चरण के ज्येष्ठ प्रभु चरण की जो परंपराएं रही, उसका मान रखते हुए आपने श्री मुरलीधर जी से नहीं, श्री दामोदर जी से नहीं, अपितु अपने तृतीय पुत्र श्री गोपीनाथ जी को आज्ञा की कि आप ये सोम याग करो बाबा, और इस प्रकार से अपने वंश में भी सोम याग की परंपरा को स्थान रखो। मेरे कहने का तात्पर्य है कि ऐसे आहिताग्नि, अग्निहोत्री, साग्निचित्त ब्राह्मणों का जो वंश रहा, तो हमारे यहाँ ये जो अग्नि का पूजन, अग्नि का सेवन, आ, मतलब सेवा के रूप में कह रहा हूँ, सेवन मतलब सर खाने के रूप में नहीं अग्नि, तो वो वो जो अग्नि का जो हमारे यहाँ पूजन रहा, ये गार्हपत्याग्नि का जो स्थापन होता है वो हमेशा गोल वेदी में होता है। जहां तक मेरी स्मृति सही जा रही है कि जो अग्निहोत्रियों की वेदी त्रयी होती है, तो उन वेदी त्रयी में एक होती है दक्षिणाग्नि, एक होती है आहवनी, जिसको कहते हैं जातवेदा, वो चतुष्कोण कुंड होता है, उसके बीच में अंतराल होता है और अंतराल के आगे एक जो गोल कुंडी होती है उसमें गार्हपत्याग्नि का पूजन होता है, स्थापन होता है और यजन होता है। तो वो गार्हपत्याग्नि का जो एक रूप है वो गोस्वामी बालकों के घर में बाल भोग में भट्टी है। वो भट्टी का जो पूजन है वो गार्हपत्याग्नि का ही वास्तव में पूजन है। तो ये जो अग्निहोत्र की परंपरा है, ये अग्निहोत्र की परंपरा में जो चार आहुति हैं, मतलब यूँ समझो कि भू स्वाहा अग्नि इदम नमः, भू स्वाहा वायव्या इदम नमः, स्व स्वाहा सूर्या इदम नमः और भूर्भुव स्व स्वाहा प्रजापते इदम नमः। घी चार बार जब अपन छोटी चम्मच से ठाकुर जी का थाल सानने में जो घी पधराते हैं, ये घी पधरा के जो दाल भात का थाल सानते हैं, हमारा तो अग्निहोत्र उसी में हो जाता है। परम पुरुष, पूर्ण पुरुष, परात्पर पर ब्रह्म पुष्टि पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्ण अपने हाथ से सखड़ी अरोग रहे हैं और इससे बड़ा कोई और अग्नि का पूजन मैं नहीं समझता, क्योंकि मुखाद अग्नि रजायत ब्राह्मणस्य मुखम आसीत बाहुराजन ने तो उसमें जो स्पष्ट कहा कि मुखाद अग्नि रजायत, भगवान के मुख में जो है वो आदिदैविक अग्नि है और केवल अग्नि नहीं है, वहाँ पे वाणी और वाणी के साथ वाणी के अधिदेव के रूप में अग्नि का स्थान जो है वो भगवान का मुखारविंद स्वयं है। हम जब प्रभु में कोई भी प्रकार से सामग्री अरोगाते हैं, सकड़ी भोग की सेवा करते हैं, तो हम उसमें शाकल्य भी अरोगाते हैं, उसमें हम पुरोडाश भी अरोगाते हैं, उसमें हम हविष्यान्न भी अरोगाते हैं, हम उसमें पायस भी पधराते हैं। तो यज्ञ की जितनी भी सामग्री है, यज्ञ पुरुष भोजन करे तो अपने यहाँ तो पदों में भी बार बार गोवर्धन लीला के और अन्नकूट के और सब पदों में आता ही है कि भगवान स्वयं यज्ञ पुरुष हैं। आचार्य चरण जैसे यज्ञ भोक्ता यज्ञ करता है, वैसे यज्ञ भोक्तृत्व और यज्ञ कर्तृत्व श्री ठाकुर जी में सबसे पहले विराजमान है। ये हम पुरुषोत्तम सहस्त्र नाम के और त्रिविध नामावली के वचनों से भी हम देख सकते हैं कि किस प्रकार से भगवान ही परात्पर परब्रह्म पुष्टि पुरुषोत्तम मूल यज्ञ का अयम यज्ञो भुवनस्य नाभि है। तो आपको यदि हम अरोगा रहे हैं तो उनमें सारे यज्ञ आ गए। हमारे तो वाजपेय शतानि च अग्निष्टोम सहस्त्राणि वाजपेय शतानि च सम्यक फलम अवाप्नोति, सम फल मिल जाता है जब हम ठाकुर जी के सकड़ी भोग की हम सेवा करते हैं। तो इस प्रकार से ठाकुर जी को जो लाड़ लड़ाने का क्रम बड़ों ने रखा है, ये वास्तव में अग्निहोत्र ही है। तो ये जो यावत जीवम अग्निहोत्रम जुहुयात, जब तक जियो तब तक अग्निहोत्र करो, इस वेद की आज्ञा को स्मरणम भजनम चापी न त्याज्यम इति मे मति, इस रूप में हम भगवत सेवा के पुनीत अनुष्ठान का संपादन करके हम अपने घर में ठाकुर जी की सेवा करके और सेवा के ही रूप में हम उन सब कार्यों को करके ये हमारे को, और साग्नि चित्त मतलब अग्नि में चित्त लगाना मतलब साग्नि चित्त होना मतलब श्री महाप्रभु जी का ध्यान करना, महाप्रभु जी साक्षात वैश्वानर हैं, उनके ही रूप का चिंतन करना, उनके नाम का उच्चारण करना, उनके गुणों का संस्मरण करना और उनके आड़ी से ठाकुर जी की सेवा करना। तो ये जो अपनी है कि यस्माद अस्मिन स्थितो यत किमपि कथमपि क्वाप्युपाहर्तुमिच्छत यद्धा तद गोपिकेश स्ववदन कमले चारु हासे करोति। तो ये श्री महाप्रभु जी का स्वरूप ही है कि अपना उनकी आड़ी से, उनकी कृपा से हम जहां हो, जैसे हो, जो रूप में करते हो, ठाकुर जी अपने हाथ से हमारी धरी हुई सामग्री को लेके और आप आनंद आप प्रभु आरोगते हैं, तो हमको न श्रुक की जरूरत है, न श्रुआ की जरूरत है। बिना श्रुक श्रुआ के ठाकुर जी में चार चमची घी पधरा के भी हम अपने ठाकुर जी को दाल भात का थाल सान कर भी खूब लाड़ अग्निहोत्र के और यज्ञ आग के लड़ा सकते हैं। तो उसका जो अपने यहाँ स्वरूप है वो महाभोग और अन्नकूट है। तो कम से कम महाभोग की सामग्री जब करो तब आप आज की तारीख में भले गैस पर रसोई करते हो, आप अपने चौकड़ा को, अपने गैस को व्यवस्थित ढंग से मार्जन करो, पवित्र करो, उसमें हल्दी और गुलाल, अबीर, कंकु आदि से अच्छे अच्छे तोरण बनाओ, साथिया बनाओ और जो जो मंगल चिन्ह आप अपने ढंग से पूजन के वेदी का जैसे पूजन होता है वैसे एक वेदिका का निर्माण करके अग्नि को प्रज्वलित करो, कंकु अक्षत पधराओ, छोटी सी गुड़ की डली उसमें पधरा के अग्नि देवता को भोग धरो और आप कढ़ाई चढ़ा के रवा अथवा आटा या घी से वो पूर को सेक के और श्री गोवर्धन नाथ की जय, श्याम सुंदर यमुने महारानी की जय, वल्लभाधीश गुसाई जी परम दयाल की जय करके अपने ठाकुर जी का जयकार करके और आप वो ठाकुर जी के सबसे पहले ठाकुर जी के गुंजा पुंजा आदि में जो पूर अंदर विराजता है उसको सेक के कम से कम भावनात्मक, बिना उसमें कोई आपको श्रौत्राचमन, मार्जन और प्राणायाम और संकल्प की आदि की कोई को वैष्णवों को आवश्यकता नहीं है। अपने तो पवित्रता के साथ अपने ठाकुर जी की अनसकड़ी की सामग्री की जहां से हम शुरुआत करें वहां पे एक ढंग से वेदी का व्यवस्थित सुसज्जित पूजन करके और उसकी भेंट काट के, और अगर आपके यहाँ कोई लेने वाला ना हो तो मंदिर के कोई भी आसपास की हवेली के सेवक टहलुआओं को भट्टी पूजन की भेंट पधरा के, अथवा अगर वो गोवर्धन पूजा की भट्टी पूजा है तो वो राशि आप गाय में भी विनियोग बाद में भेंट करे बाद कर सकते हो। महाभोग की हो तो कोई ब्राह्मण को दान आदि कर देना चाहिए उस भेंट का। तो अपने घर में एक छोटा सा सूक्ष्म भट्टी पूजन अवश्य करना चाहिए। अग्नि का पूजन करना श्री महाप्रभु जी का पूजन है। महाप्रभु जी से आज्ञा मांगना, उनकी अनुज्ञा से ही और यो सेवा के विशिष्ट क्रम का प्रारंभ करना, ये सब चीजें भारतीय सभ्यता का एक अंग है। और इससे ये जिस दिन आप भट्टी पूजन करोगे, अच्छे ढंग से देखोगे कि कैसे ठाकुर जी की सामग्री करने का भी एक स्वरूप संपूजित पद्धति से प्रारंभ होता है, तो अपने आप घर की बहू बेटियां चप्पल पहन के रसोड़ा में नहीं आएंगी, बराबर है। ઘરના ચપ્પલ તો ભલે માથા ઉપર મૂકો પણ રસોડામાં તો नहीं लाओ। तो वो जो एक अपने यहाँ समस्या शुरू हो गई है कि कोई भी व्यक्ति चप्पल पहन के रसोई में चला आता है, मेरे को तो वो चमार लगते हैं, सच कहूं ना तो मुझे तो वो भारतीय ही नहीं लगते, वो अभारतीय असंस्कृतज्ञ लोग लगते हैं, मतलब जिनके अंदर कोई शिष्टाचार और व्यवहार, कोई एक, एक अपने मतलब देव यजन पूजन के लिए जो स्थान पे पाक सिद्ध हो रहा है, जहां पे सामग्री हो रही है, वहां आप चप्पल पहन के कैसे चले जाते हो और उस पर जस्टिफाई करते हो कि ये घर के चप्पल हैं? मतलब क्या थाली में रख के खा जाओगे एक दिन चप्पलों को? मतलब इतना क्या लोगों को फुटवेयर के साथ एक ऑब्सेशन हो गया है, ये तो मेरे कभी समझ में ही नहीं आता। मतलब जैसे आज सारे हवेलियों में और मंदिरों में एक बहुत बड़ी समस्या है, मोजा, सॉक्स पहन के आना। वो सॉक्स पहन के, मोजा पहन के चला आता है कोई भी व्यक्ति और उसको हर व्यक्ति अलाउ भी कर रहा है, और आप किसी को टोको तो कहते हैं ત્યાં તો ચાલે છે। અરે ત્યાં ચાલે છે તો ચર્ચમાં તો શૂઝ પણ ચાલે છે, તો ચર્ચમાં જઈને પ્રેયર કરો ને ભાઈ શાંતિથી, હવેલી જ કેમ આવો છો, મંદિરે જ કેમ આવો છો? किसी को अगर मोजा आपने उतरवा दिए तो उसको लगता है हमारी पगड़ी उछाल दी हो, इतना वो व्यक्ति चिंतित हो जाता है। तो ये चप्पल पहन के घरों में घूमना, चप्पल पहन के रसोई में चले आना, ये मंदिरों में मोजा पहन के आके मोजा पहन के ही मंदिर की परिक्रमा करने का आग्रह रखना, ये कौन सी श्वपच आदि योनि में जाके पड़ेंगे, मुझे तो ये समझ में ही नहीं आता है कि उद्भिज अंडज श्वपच आदि कोई योनि इनको ना भोगनी पड़े, प्रभु इनकी रक्षा करें। मैं तो ये बात बहुत अच्छे अर्थों में कह रहा हूं कि ठाकुर जी इन सभी दुर्बुद्धि लोगों की रक्षा करें, इनको सद्बुद्धि संपादित करें और इनको पता चले कि रसोई भी कोई हमारे केवल खाने और चरने का स्थान नहीं है, यहाँ वो चीज सिद्ध होती है जो हमारे ठाकुर जी अरोगते हैं। तो प्रभु के अरोगने के लिए ये सब चीजें बहुत ध्यान रखना जरूरी है। मैं तो लोगों को कभी हवेली में होने वाले सब क्रम आप करो ऐसा कोई आग्रह नहीं रखता, आप तो भाव से जो आपसे हो सके वो आप करो, लेकिन हर क्रम इसलिए बताता हूं ताकि लोगों में श्रद्धा डेवलप हो, आसक्ति और भक्ति अपनी बढ़े कि हाँ ये ढंग से हम, हम भी महाभोग की भट्टी पूजन करेंगे, हम भी गोवर्धन पूजा की भट्टी पूजन करेंगे, हम भी उस दिन अच्छे ढंग से रसोई को धोएंगे, लीपा पोता करेंगे, साथिया बनाएंगे, ठाकुर जी के चिन्ह बनाएंगे, तोरण आदि बेल वेल का सूखी हल्दी से अथवा गुलाल अबीर से निर्माण करके कढ़ाई चढ़ाएंगे, उसको स्कूर को सेकेंगे, पूजेंगे, भाव भक्ति से जयकार करेंगे, अच्छे दो तीन बधाई के पद गाएंगे कि आज हमारे यहाँ जन्माष्टमी की सामग्री शुरू हुई। तो ये एक कल्चर को डेवलप करता है, एक ट्रेडिशन को डेवलप करने वाली चीज है। तो मैं तो खास कहूंगा आप द्विज हो कि ना हो, आपको यज्ञोपवीत हो कि ना हो, आप पुष्टि मार्गी तो हो, आप गोपी जनों के भावानुरूप तो सेवा कर रहे हो, ये सब चीजों में ये भावना नहीं रखनी कि ये तो महाराजों ना ત્યાં થાય, आचार्य બાળકોના ત્યાં થાય, गोस्वामी બાળકોના થાય, नहीं। आप क्या वो सब क्रम था जो गोपी जनों ने किया है। गोपी जन भी अपने अपने घर में ठाकुर जी का जब जन्म आता तो उसके पहले भट्टी पूजन करती, विशिष्ट सामग्री तैयार करती, नंदालय सामग्री पधरा के ले जाती और यशोदा जी को देती कि अपने लालन को आप ये भी अरोगाओ हमारे आड़ी से। उसके भावानुरूप अपन सब वैष्णवों के घर में भट्टी पूजन होता है। ऐसे अगर हम विचारने बैठे तो हमको विचार लेना चाहिए कि हाँ बड़े मंदिर में होता है भट्टी पूजन, हो गया ना वहां, हमारे यहाँ भी हो गया। अरे नाथद्वारा में होता है भट्टी पूजन, नाथद्वारा में हो गया ना, हमारे यहाँ भी हो गया। वैष्णव को क्या हो गया है, આ બધું ગુરુ ઘરમાં થઈ જાય એટલે આપણા ત્યાં પણ થઈ ગયું આમ માનવાનું। तो गुरु कोई भोजन कर लें तो फिर तुम महाप्रसादी क्यों लेते हो? कहने का मतलब ये सब चीजों में ऐसी भावना नहीं रखनी कि આ ત્યાં જ થાય ત્યાં જ થાય, ऐसी भावना रखनी। આપણાથી થતું હોય તો આપણે પણ કરવું, हमको भी करना चाहिए। तो करने का विचार करने का, नहीं करने का विचार नहीं करने का। मेरे कहने का।